हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन पेपर आया है फिजिकल एजुकेशन। यानी देखा जाए तो सारी शिक्षा का जो हमारे समक्ष यहाँ पर क्वेश्चन पेपर आया है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रखता है और ये एग्जाम में आने के चांसेस रहेंगे, तो इसको अच्छे से आपको क्वेश्चन आंसर को करना है। और ये सारे क्वेश्चन जो होंगे काफ़ी महत्व रखेंगे, हर एक क्वेश्चन को समझना है और एग्जाम की तैयारी करना है। इसमें जो है हम क्वेश्चनों को एनालाइज करेंगे, समझेंगे और विचार करेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात रहेगी कि ये आपको हिंदी इंग्लिश दोनों बच्चों के लिए रहेगा, चाहे वो हिंदी माध्यम के हो चाहे इंग्लिश माध्यम के हो, दोनों के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। देखा जाए तो ये शब्दों का यहाँ बहुत ही महत्वपूर्ण महत्व रहेगा, तो इसीलिए Tripan centre जो है आपके समक्ष शब्दों को ही प्रेजेंट करेगा, जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। तो देखते हैं हमारा क्वेश्चन क्या आया है यहाँ पर। यहाँ पर क्वेश्चन जो आया है कहता है ताकत के लिए शारीरिक कारक बताइए। ताकत के लिए शारीरिक कारक कौन से हो सकते हैं? क्वेश्चन यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण है कि ताकत के लिए शारीरिक कारक, तो देखा जाए ताकत शरीर की प्रतिरोध के खिलाफ काम करने की क्षमता होती है। ताकत जो होती है शरीर के प्रतिरोध के खिलाफ काम करने की एक क्षमता होती है और इसके विभिन्न उप, उप, उप प्रकार भी हो सकते हैं, जैसे ताकत, विस्फोटक ताकत, ताकत सहन शक्ति आदि। देखा जाए तो कोई भी अगर आप कार्य करते हो तो आप अपनी ताकत, जितने भी शरीर में ताकत होती है उतनी लगाते हो, और आपके शरीर के जो प्रतिरोधक क्षमता होती है वो सहनशीलता को, विस्फोटक ताकत को और अधिकतम ताकत को दर्शाता है कि कोई भी अगर कार्य करते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण बात होती है इंड्रेंस यानी सहनशीलता। अगर सहनशीलता नहीं होगी तो वो कार्य को आप भली भांति करने में सक्षम नहीं हो पाओगे। तो ये बात तो समझते हो ना आप भी, कोई व्यक्ति तभी तक कार्य कर सकता है जब जितना वो सह सकता है। तो यही बात यहाँ बताने की कोशिश किया जा रहा है कि ताकत के लिए शरीर कारक कौन कौन से हो सकती हैं। तो ताकत के लिए शरीर कारक जो है अधिकतम ताकत, विस्फोटक ताकत और सहन शक्ति आदि। प्रत्येक में अलग अलग प्रकार के व्यायाम भी हो सकती है, तीव्रता और अवधि भी होती है। देखिए सभी तरह के जो एक्सरसाइज अगर आप करते हो, हर तरह की क्षमता आपका विकास होता है। कोई व्यक्ति जो होते हैं अपने मसल्स पावर को बढ़ा रहे होते हैं, कोई अपनी स्टेमिना को बढ़ा रहा होता है। देखते हो बच्चे सुबह सुबह जो दौड़ने जाते हैं तो अपने दौड़ की स्टेमिना को बढ़ा रहे होते हैं, कोई अपना बॉडी मसल्स को बढ़ा रहे होते हैं। तो यही बात है कि प्रत्येक में अलग अलग प्रकार के व्यायाम, तीव्रता और अवधि होती है, इसलिए शरीर कारक विभिन्न होते हैं, क्योंकि सबके अपने अपने शरीर होते हैं, उनके अपने अपने कारक होते हैं और सबके शारीरिक कारक जो होंगे भिन्न भिन्न होंगे।
और अलग अलग खेलों के लिए अलग अलग मात्रा में ताकत की आवश्यकता होती है। जैसे मैंने अभी बताया आपको कि अगर जैसा जैसा आप खेलते हो वैसे ही आपको ताकत की आवश्यकता होती है। किसी में अधिक विस्फोटक ताकत की आवश्यकता होती है और किसी में जो है बहुत ही साधारण ताकत की ज़रूरत पड़ती है। जैसे आपने देखा होगा मैच में जो बच्चे जो बच्चे मैच खेलते हैं और जो बॉलिंग करते हैं उनमें बहुत अधिक ताकत की आवश्यकता होती है। क्योंकि देखा जाए तो आप देखते हो कि जो फास्टर बॉलर होता है उससे मुश्किल से एक दो स्पेल करवाया जाता है स्टार्टिंग का, उसके बाद उनको ब्रेक दे दी जाती है और स्पिनर को ले लिया जाता है। स्पिनर में जो होती है उसमें ताकत की आवश्यकता अधिक नहीं होती है और थकावट नहीं होता है, लेकिन फास्ट बॉलर जो होता है उसमें ताकत की अधिक आवश्यकता हमें पड़ती है। तो देखा जाए तो अलग अलग खेलों के लिए अलग अलग मात्रा में ताकत की आवश्यकता होती है और उसके अनुसार धीमी गति वाले फाइबर और तेज ट्विच फाइबर के मिश्रण की आवश्यकता होती है कि हमारे शरीर में कितने जो है फाइबर हैं, यानी धीमी गति वाले फाइबर कितने हैं और तेज ट्विच फाइबर की मिश्रण कितनी आवश्यकता होती है। देखा जाए तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ बात आता है। आमतौर पर ताकत से संबंधित सभी खेलों में जहाँ अचानक ऊर्जा के विस्फोटक की आवश्यकता होती है, तेज चिकोटी फाइबर की उच्च प्रतिशत की आवश्यकता होती है। देखिए, कई खेल ऐसे होते हैं जिसमें बहुत ही हमें पावर की ज़रूरत पड़ती है और इसे हम विस्फोटक शक्ति कहते हैं। कहते हैं ये विस्फोटक शक्ति का मतलब होता है कि अचानक हमें इतनी शक्तियों की आवश्यकता है। मान लीजिए हम दौड़ कर रहे हैं, कोई व्यक्ति जो होगा बहुत स्पीड से दौड़ेगा, यानी विस्फोटक शक्ति लगाया है, और कोई जो होगा धीमी गति से चलेगा तो अगर आप देखिएगा तो जो पहले बहुत तेज़ी से गति से दौड़ा था वो कुछ दूर जाके थक जाएगा बहुत जल्दी, क्योंकि सहन शक्ति उसके पास इतनी नहीं होगी। लेकिन जो धीरे चल रहा है, स्टेमिना के साथ चल रहा है, वो उसको जीत लेगा। तो इसे विस्फोटक शक्ति कहते हैं, इसी को स्टेमिना कहते हैं। क्योंकि अगर आप स्टेमिना के साथ जा रहे हो तो आप ज़रूर जीत जाओगे, लेकिन अगर आप विस्फोटक शक्ति लगाते हो तो विस्फोटक शक्ति कुछ ही समय तक होती है। आपने मैच में भी देखते हो खिलाड़ी आता है और जब लास्ट ओवर बचता है तो फटाफट छक्का चौका मारने की कोशिश करता है, हर बॉल पे अपनी विस्फोटक शक्ति लगाता है। लेकिन देखिए, देखते हो लास्ट में कितने अधिक विकेट भी गिरने लग जाते हैं, क्योंकि विस्फोटक शक्ति में जो है बंदा बहुत जल्दी थक जाता है और गलती करने के चांसेस भी बढ़ जाता है। तो यही बात यहाँ पर बात आता है। अगर इसके लिए हमें साधारण रूप में चाहिए तो तेज कोटि फाइबर की उच्च प्रतिशत की आवश्यकता होती है, जिसमें हमें जो है अचानक ऊर्जा की विस्फोटक की आवश्यकता पड़ जाती है। और ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात आता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और काफ़ी ज़रूरी है। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आया तो जितना हो सके इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि शेयर दूसरे बच्चों का केयर है और ये ज़रूरी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए इसको अच्छे से समझिए और अपने कॉपी पर नोट डाउन कीजिए। ठीक है, हम अगले क्वेश्चन में मिलेंगे, इसलिए बने रहे Tripan study centre के साथ और जितना हो सके शेयर कीजिए। अगर पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है और चाहते हो कि और भी वीडियो आपको इसी प्रकार प्राप्त होता रहे, दोस्तों सोचना नहीं है, विचार न करना है, अभी Tripan study centre को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव करना है।